नमस्कार, राश्चिय मुक्त विद्यालेई सिक्षा संस्थान के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं प्रतीक उपाध्याय कोणों और कोणों के प्रकार पे चर्चा करेंगे। हमारे आसपास की भौतिक जगद में एवं संपून ब्रह्मांड में जो कुछ वस्तुएं हैं वो किसी न किसी आकरित के रूप में हैं। गणित की वह शाखा जिसमें आकरितियों का अध्यान किया जाता है जियामित कहलाती है। जियामिती शब्द अंग्रेजी में जियोमेट्री का हिंदी रुपांतरण है। जियोमेट्री यूनानी भाषा के शब्द जियोमेट्रन का अंग्रेजी समानार्थी है। जियोमेट्रन दो शब्दों से मिलकर बना है जियो और मेट्रन। जियो का अर्थ है भूमी एवं मेट्रन का अर्थ है मापना कोणों यम कोणों के प्रकार को जानने से पहले हम बिंदु के बारे में जानेंगे बिंदु लगभग न दिखाई पढ़ने वाली एक जियामितिय आकरिती है सामानत्य बिंदु वीमा विहीन होती है बिंदु से हमें एक इस्थिती अथवा और इस्थित निर्धारन का बोध होता है अगर हम बिंदु के उदाहरन के बारे में सोचना चाहें या देखना चाहें तो प्रकार का एक सिरा अगर इसे कागश के एक टुकड़े पे रखा जाए तो बिंदु की आकरिती प्राप्त होती है पेंसिल के नुकिले सिरे को भी पेपर पे रखने से जो आकरिति प्राप्त होगी उसे हम बिंदु कह सकते हैं उसी तरह से सुई का नुकिला सिरे भी बिंदु बनाता है यदि हम किसी कागज पर माल लिजिये कि तीन बिंदु को अंकित करें तो इन में भेद बताने की निश्चित रूप से आवशक्ता पड़ेगी इसके लिए हमें अंग्रेजी के बड़े अक्षर A, B, C इत्यादी से व्यक्त करने की आवशक्ता होगी जैसा कि आप देख सकते हैं इन बिंदूओं को बिंदू A, B, B, C से व्यक्त किया सकता है एवं पढ़ा जा सकता है निसंदे बिंदू बहुत छोटे होने चाहिए रेखाखंड दो बिंदूओं को मिलाने से प्राप्त होने वाली जैमिती आकरित को रेखाखंड कहते हैं बिंदू P और Q दो बिंदू है इनको मिलाने से जो जैमिती आकरित प्राप्त होई है चित्र एक में उसे हम रेखाखंड कह सकते हैं P और Q बिंदूओं को कई तवीके से मिलाया सकता है लेकिन जो P और Q के बीच की नियुनतबरी को व्यक्त करें वही रेखा खंड है रेखा किसी रेखा खंड के दोनों बिंदूओं को अपनी अपनी दिशाओं में आप परिमित रूप से बढ़एने पर प्राप्त ज्यामिती आकरित होती है जिसे कि सरल रेखा प्रतिशेदी रेखाएं समानांतर रेखाएं किरण इत्याद चित्र में A, B एक रेखा है जिसे A के सिरे पर अब परमित रूप से बढ़ाया जा सकता है और B के सिरे से भी अब परमित रूप से बढ़ाया जा सकता है किरण, रेखा का ऐसा भाग जो एक बिंदू से प्रारंब होकर एक दिशा में बिना किसी अंत के आगे बढ़ता है किरण कहलाता है चित्र में O P किरण है, आप देख सकते हैं कि बिंदू P को आगे बढ़ाया सकता है और ये अपरिमित रूप से आगे बढ़ सकता है किरण में बिंदू P की तरफ से बढ़ाने पर, एक साइट से बढ़ाने पर हमें एक रेखा जैसा ही चित्र प्राप्त होता है लेकिन रेखा दोनों तरफ बढ़ाई जा सकती है, रेखा खंड को दोनों तरफ बढ़ा के रेखा प्राप्त कर सकते हैं सूरी की किरने देख सकते हैं तार्ट से निकली होई प्रकास में किरने देख सकते हैं ये सब किरन के समाने उदाहरण हैं रेखा खंड के दो अंत बिंदु किरन का एक अंत बिंदु और रेखा का कोई भी अंत बिंदु नहीं होता है प्रतिशेदी रेखाएं दूसरी रेखा L2 है, दोनों रेखा हैं, एक बिंदु पर एक दूसरे से हो के गुजरती हैं, एक बिंदु पर एक दूसरे को kaटती हैं, उसे बिंदु P कहेंगे हम, और यह बिंदु प्रतिश्यदी बिंदु कहलाएगा उदाहरण के लिए आप अपनी अभ्यास पुस्तिका के दो सनलगन किनारे देख सकते हैं वहाँ भी प्रतिशेदी बिंदु मिल सकता है अंग्रेजी का वर्ण माला का अक्षर X एक दूसरे को जहां कट करता है वो प्रतिशेदी बिंदु है रोट पे चलते हुए परस पर काटती हुई सणके भी प्रतिशेदी बिंदु बनाती है समानांतर रेखाएं दो या दो से अधिक IC रेखाएं जो प्रतिशेद नहीं करती हैं समानांतर रेखाएं कहलाती हैं इसे हम ABCD L1 L2 से प्रदरशित कर सकते हैं या दो रेखाएं AB और CD समानांतर हों तो उन्हें सांकेतिक रूप में AB समानांतर CD जैसा की चित्र में आप देख सकते हैं पढ़ा जाएगा चित्र में AB CD एक मेज है आप इसमें भी समानांतर रेखाएं देख सकते हैं एक अधिक को भिन बिंदूँ पर प्रतिक्षेद करती है तिर्यक रेखा कहलाती है चित्र में L और M दो भिन रिखाएं हैं तथा P एक रिखा है जो L और M दो रिखाओं को दो भिन बिंदूओं पर काट रही है इसलिए L और M की P एक तिरियक रिखा कहलाएगी जबकि चित्र दो में L, M और P रेखाएं तो हैं लेकिन वो एक ही बिंदु से होके गुजर रही हैं इसलिए यहाँ पर तिर्यक रेखा नहीं है कोण उभेनिस्ट प्रारंभिक बिंदु वाली दो किरणों से एक कोण बनता है कोण को बनाने वाली दोनों किरणे उसकी भुजाएं एवं उभेनिस्ट बिंदु सिर्ज कहलाता है कहने का मतलब यह है कि यदि हम बिंदु को लें और उन बिंदुओं को मिला करके रेखाखंड बनाएं और फिर दो रेखाखंडों को इस तरह से मिलाएं कि उनका एक उभेनिस्ट शिर्ज बिंदु हो तो हमें कोण प्राप्त होता है चितर में AP और AD दो किरण है जो जिनका एक उभेनिस्ट बिंदु A है तो इस तरह से हमें PAD एक कोण प्राप्त होगा दूसरे चितर में O उभेनिस्ट बिंदु है O Q एक किरण है O P दूसरी किरण है तो इस प्रकार से P O Q कोण हमें मिलता है रेखाओं अथवा रेखा खंडों के मिलने पर कोण का निर्मान होता है यह आवश्यक नहीं है कि किरण से ही कोण बने रेखा खंड भी अगर उभैनिस्ट बिंदु पे मिलते हैं एक सिरे अगर उभैनिस्ट बिंदु पे मिलते हैं तो कोण का निर्मान होता है दूसरे सब्दों में हम यह भी कह सकते हैं कि तीन और एक ही बिंदूओं द्वारा बनी जयामिती ये आकरिती कोण कहलाती है बिंदूओं A, B, C की इस्थिति के आधार पर कोण के भिन आकार हो सकते हैं जैसे कि B, A, C कोण का आकार दूसरा है दूसरे चितर में B, A, C कोण का आकार दूसरा है और तीसरे चितर में कोण का आकार दूसरा है इस प्रकार बिंदू के इस्तिती बदलने पर बिंदू B की इस्तिती तीनों ही चित्र में अलग-अलग है और इसी के कारण तीनों कोण अलग-अलग माप के हैं कोण का मापन कैसे होता है आईए हम जाने कोण के मापन की इकाई डिगरी होती है तथा जिस ज्यामिती यंत्रद्वारा कोण का मापन होता है उसे चांदा कहा जाता है चित्र में 40 अंस के कोण को और 135 अंस के कोण को दर्शाया गया है कोण के मापन के लिए हमें घड़ी की सुई की विपरीद दिशा में चलना होता है कोण के विभिन प्रकार कोण के कई प्रकार हो सकते हैं पहला न्यून कोण ऐसा कोण जो 0 अंस से अधिक का हो और 90 अंस से कम का हो उसे हम न्यून कोण कहते हैं चित्र ए में सभी कोण न्यून कोण है क्योंकि उनकी माप सुन्ने से 90 अंस के बीच की है सम कोण 90 अंस के कोण को सम कोण कहा जाता है चित्र भी में 3 सम कोण दिखाए गये हैं सभी का माप 90 अंसे अतर ये सम कोण है अधिक कोण 90 अंसे अधिक और 180 अंस से कम के कोण को अधिक कोण कहते है चित्र C में अधिक कोण दर्शाए गए हैं इन्हें आप देख सकते है पूरक कोण जब दो कोणों की माप का यूग 90 अंस हो तो उन दोनों कोणों को एक दूसरे का पूरक कोण कहा जाता है चित्र एक और दो में एक कोण 30 हंस का है दूसरा कोण 60 हंस का है अता हम कह सकते हैं कि ये दोनों कोण एक दूसरे के पूरक कोण है चित्र दो में एक कोण 35 हंस का है दूसरा कोण चित्र तीन में एक कोण 35 हंस का है और चित्र चार में दूसरा कोण 65 हंस का है चुकि इन दोनों कोणों के मापों का योग 90 अंस नहीं है इसलिए चित्र तीन और चित्र चार के कोण एक दूसरे के पूरक कोण नहीं होंगे यह बात आप समझ सकते हैं केवल दो नियून कोण ही एक दूसरे के पूरक कोण हो सकते हैं संपूरक कोण जब दो कोणों की मापों का योग 180 अन्श होता है तो उन दोनों कोणों को एक दूसरे का संपूरक कोण कहा जाता है चित्र एक में पहला कोण 60 अंस का है और दूसरा कोण 120 अंस का है इसलिए ये दोनों एक दूसरे के संपूरक कोण कहे जाएंगे इसी प्रकार चित्र दो में 68 अंस और 112 अंस का कोण है चित्र तीन में 100 अंस और 80 अंस का कोण है चित्र चार में 135 अंस और 45 अंस के कोण है समपूरक कोण होने के लिए दोनों कोण समकोण होंगे अथवा एक नियून कोण एवं एक अधिक कोण होगा समझ सकते हैं आप चुकि दो कोणों की माप का योग 180 अंस होना है ऐसी इस्तिती में दोनों कोण या तो समकोण होंगे अथवा एक नियून कोण एवं एक अधिक कोण होगा दो नियून कोण कभी एक दूसरे के संपूरक कोण नहीं हो सकते हैं क्योंकि नियून कोण सदैव ही 90 अंस से कम का कोण होगा और ऐसी इस्तिति में दो कोणों की माप का योग 180 अंस कभी नहीं हो सकता इसलिए दो नियून कोण एक दूसरे के संपूरक कोण कभी नहीं हो सकते हैं इसी प्रकार दो अधिक कोण कभी एक दूसरे के संपूरक कोण नहीं हो सकते हैं क्योंकि अधिक कोण 90 अंसे अधिक और 180 अंसे कम के कोण को अधिक कोण कहते हैं जब कोण 90 अन्स से अधिक होगा, दूसरा कोण भी 90 अन्स से अधिक का होगा और 100 असियंस से कम का होगा, तो कभी भी दो कोणों का यूग 180 नहीं होगा। आसन कोण, कोणों का ऐसा यूग्म जिन में शीर्ष एवं एक भुजा उभैनिस्ठो आसन कोण कहे जाते हैं। जब हम पुस्तक खोलते हैं, तो हमें चित्र जैसी आकरित दिखाई देती है। A और B में हम कोणों का एक ऐसा यूग्म पाते हैं, जिसमें एक कोण दूसरे के साथ सनलगन है। अथवा हम किसी कार के स्टेरिंग वील को जब देखते हैं, तो वील के केंदर बिंदू पर तीन कोण पाये जाते हैं, जिन में से प्रतेव कोण एक दूसरे के साथ सनलगन होते हैं। ऐसे कोणों को आसन कोण कहा जाता है। लेकिन आसन कोणों में कोई भी उभैनिस्ट बिंदू नहीं होता है। दो आसन कोण एक दूसरे के संपूरक एवं पूरक हो सकते हैं। चित्र एक में दो कोण हैं, कोण एक एवं कोण दो, दोनों में एक उभेनिस्ट रेखा है, जबकि कोई भी उभेनिस्ट बिंदु नहीं है, अता ये आसन कोण है, उसी प्रकार चित्र दो में भी कोण एक एवं कोण दो आसन कोण है, चित्र तीन में चुकी उभेनिस्ट बिंदू नहीं है, दोनों के सिर्ष अलग-अलग हैं, इसलिए ये आसन्न कौन नहीं है उसी प्रकार से चित्र चार में सिर्ष बिंदू तो उभेनिस्ट है, लेकिन दोनों कोणों के मद्ध एक दूसरा उभेनिस्ट बिंदू भी है जबकि आसन कोणों में उभेनिस्ट बिंदू नहीं होता है इसलिए चित्र चार के कोण आसन कोण नहीं है आप देख सकते हैं चित्र पांच के कोण आसन कोण है राइखिक युग्म, ऐसे आसन कोणों का युग्म होता है जिन में गैर उभेनिष्ट भुजाएं विपरीत किरणे होती हैं राइखिक युग्म, कोण एक एवं कोण दो, वो आप देख सकते हैं जो गैर उभेनिष्ट भुजा है, वो एक दूसरे के विपरीत है जबकि चित्र दूसरे चित्र में जो राखी क्यूगम नहीं है उसमें गैर उभैनिस्ट भुजा एक दूसरे के विपरीत नहीं है इसलिए इने राखी क्यूगम नहीं कहेंगे दैनिक जीवन के उधारण में सबजी काटने वाला पट काटने वाले ब्लेड पट के साथ कोणों का एक रैखिक युग्म बनाता है या पेन स्टेंड के साथ कोणों का एक रैखिक युग्म बनाता है रैखिक युग्म के कोण संपूरक कोण होते हैं चित्र में आप देख सकते हैं रैखिक युग्म के कोण संपूरक होंगे लेकिन दोनों रिखाएं एक दूसरे के विपरीत होनी चाहिए संपूरक कोणों का युग्म रैखिक युग्म तभी बनाता है जब प्रतेव कोण को दूसरे के आसन रखा जाए चित्र में एक कोण 140 अंस है दूसरा कोण 40 अंस का है अगर इन्हें एक दूसरे के आसन रखा जाएगा तो ये रैखिक यूगम बना सकते हैं दो अधिक कोण रैखिक यूगम नहीं बना सकते क्योंकि उनके कोणों का यूग 180 अन्स से अधिक हो जाएगा और वो रेखिक यूग नहीं बन पाएगा दो न्यून कोण रेखिक यूग नहीं बना सकते हैं उर्ध्वाधर सम्मुख कोण दो रेखाओं के प्रतिछेट से परसपर विपरीद दिशाओं में बने कोण कोण 2-4 का उर्ध्वाधर सम्मुख कोण है कैची आपस के कैची के दोनों ब्लेड आपस में उर्ध्वाधर सम्मुख कोण बनाते हैं जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं अन्य उदाहरण भी आप देख सकते हैं स्ट्रेंड जो होता है समान रखने का अगर वो इस चित्र की तरह है तो वो भी उर्ध्वाधर सम्मुख कोण बनाएगा यदि दो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिछेद करती हैं तो इस प्रकार बने उर्ध्वाधर सम्मुख कोण समान होते हैं कोण एक चित्र में देख सकते हैं कोण एक का मान अगर निकालेंगे तो वो 180 में से कोण दो को घटा कर प्राप्त किया जा सकता है उसी तरह से कोण तीन का मान अगर निकालेंगे तो उसे 180 में से कोण दो को घटा कर प्राप्त किया जा सकता है और इस प्रकार हम देखते हैं कि कोण 1, कोण 3 के बराबर है इसी प्रकार हम सिद्ध कर सकते हैं कि कोण 2, कोण 4 के बराबर होगा प्रतिखेदी रेखाएं जब 2 या 2 से अधिक रेखाएं अथवा रेखा खंड किसी उभे निस्ट बिंदुस से होकर गुजरे तो उन्हें प्रतिशेदी रेखाएं कहते हैं चित्र में कई रेखाएं हैं रेखा AB है, रेखा DC है, रेखा OE है ये सभी रेखाएं एक उभेनिस्ट बिंद O से गुजर रही हैं अता इन्हें हम प्रतिशेदी रेखाएं कह सकते हैं तीर्यक शेदी रेखा एक ऐसी रेखा जो दो अथवा अधिक रेखाओं को भिन बिंदूओं पर पतिशेद करती है उन्हें हम तिर्यक शेदी रेखा कहते हैं चित्र में तिर्यक शेदी रेखा दिखाई गई हैं अगर दो सडके हैं उनको एक रेखा काटे एक सडक काटे तो उन्हें हम तिर्यक शेदी रेखा के रूप में मान सकते हैं दो रेखाओं के लिए असंख तिर्यक शेदी रेखा खींची जा सकती हैं चित्र में रेखा L एक रेखा है रेखा M दूसरी रेखा है और रेखा P उन्हें काटती है तो रेखा P L तथा M की तिर्यक शेदी रेखा कही जाएगी जबकि दूसरे चित्र में चुक्कि सभी रेखाएं सिर्फ एक बिंदु से होके गुजर रही है एक उभेनिस्ट बिंदु है जहांपे एक दूसरे को काट रही है इसलिए ये तिर्यक शेदी रेखा नहीं कही जाएंगी समानांतर रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा जब दो समानतर रेखाओं को कोई तिर्यक छेदी रेखा काड़ती है तो निम्नलिखित परणाम प्राप्त हो सकते हैं जैसा की चित्र में हम देख रहे हैं पहला संगत कोणों का प्रतेख युग्म समान होते हैं एक आंतर कोणों के प्रतेक युग्म समान होते हैं, तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ बने, अंतर कोणों का प्रतेक युग्म सम्पूरक होता है, तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित कोण, चित्र में L तथा M दो रेखाएं हैं, और रेखा P उनको दो भिन बिंद तो इस प्रकार एल तत्था M की P3 6 जेखा कहलाएगी आईये हम देखते हैं कि 3rd 6 जब द्बारा कौन कौन से इस्तितिया प्राप्थра क्ल कितने अंत्व कोन प्रापथ हो सकते हैं चित्र में कोन 3, 4, 5 और कोन छ तिर्यक छेदी रेखा के अंतर कोन कहेंगे जब कि कोन एक कोन दो कोन साथ एवं कोन आठ इनके बाह कोन कहे जाएंगे तिर्यक छेदी रेखा जब किनि दो रेखाओं काटती है तो संगत कोनों के युग में भी हमें प्राप्त होते हैं चित्र में कौन एक और कौन पांच कौन दो और कौन छे कौन तीन और कौन साथ तथा कौन चार और कौन आठ संगत कौनों के युग्म हैं एक आंतर अंतर कौनों के युग्म को हम देखेंगे कौन तीन और कौन छे तथा कौन चार और कौन पांच एकांतर कोणों के अंतह युग्म है तिर्यक छेदी रेखा कि एक ही तरफ बने अंतह कोणों का युग्म कोण तीन और कोण पांच तथा कोण चार और कोण छे कहलाएगा समांतर एकांतर वाह कोणों को युग्म को हम इस प्रकार भी देख सकते हैं कौन एक और कौन आठ तथा कौन दो और कौन साथ एकांतर वाह कौनों का युग्म है संगत कौन और एकांतर कौन को हम अंगरेजी के F तथा Z आकार के रूप में भी समझ सकते हैं जो संगत कौन होते हैं वो अंगरेजी के F आकार में पाय जाते हैं जबकि एक अंतर कोण अंगले जी के जेट आकार में पाए जाते हैं तो इस प्रकार हमने आज कोणों और कोणों के विभिन प्रकार के बारे में अध्यान किया बिंदु क्या होती है बिंदु से कोण किस प्रकार बनते हैं रेखा क्या होता है रेखा कंड क्या होता है कोणों के विभिन प्रकार ऐसे की न्यून कोण अधिक कोण सम कोण क्या होते हैं और तिर्यक छेदी रेखा द्वारा बने कोण कौण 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 से होते हैं एक आंतर क कौन क्या होते हैं संगत कौन क्या होते हैं इनके बारे में जाना धन्यवाद